Hi everyone, welcome back to an another video, and today in this video we'll discuss about route of a drug administration. Okay, so now before we I also upload route of a drug administration, जो local route, okay, enteral route, parenteral route. So उसके लिए मैं आ, ये दो तरीके से क्लासिफिकेशन होता है route of a drug administration का। पहला जो प्रीवियस वाला था वो लोकल रूट वाला था, लेकिन इस क्लासिफिकेशन में हम generally enteral route, parenteral route cover करेंगे। और ये वाला जो route of drug administration आज मैं आपको पढ़ाऊँगा वो मोटा मोटी नॉलेज होगा, वो इतना इन डेप्थ नहीं होगा। लेकिन वहाँ पर पिछले वाला जो route of drug administration मैंने बोला था वहाँ पर पेरेंट्रल जो पेरेंट्रल में जितने भी आता है रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन वहाँ से मैं शुरू करूँगा, क्योंकि पिछले वाला जो लेक्चर है पेरेंट्रल से शुरू होना चाहिए। Okay, I hope you understand. Previous video देखो, पता चल जाएगा। लेकिन आज क्योंकि इस चैनल का ये मोटो मोटो है कि हम हर तरीके से जो नॉलेज है उनको ग्रास्प करेंगे। ओके, हर तरीके से जो टेक्नोलॉजी है, मेथोडोलॉजी है, हम उसको एकदम मास्टरी करेंगे। ओके, मेरा यही है एम है और मैं इसीलिए चैनल को क्रिएट किया हूँ। ओके, क्योंकि मुझे हर तरीके से नॉलेज चाहिए और मैं भी उसी तरीके से सोचता हूँ कि हर बंदा का कम से कम एक minimum level of knowledge knowledge आ जाए। Okay, now starts route of a drug administration. Okay, so route of a drug administration क्या है? Route of a drug administration को समझने से पहले आपको उनकी वर्ड पे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। सो वर्ड में क्या है? रूट है। वर्ड में क्या है? रूट है, ड्रग है, एडमिनिस्ट्रेशन है। ओके, सो रूट क्या हो गया? रूट हो गया एक path, the path in which the drug move into our body and shows its pharmacological action, that is known as route. Okay, that is known as route. And drug का मतलब क्या हो गया? Any substance which is used for diagnosis, prevention and mitigation of disease is known as, that is called to drug. And administration मतलब to administer. And administer किससे करोगे? Different device are there.
एंड डिफरेंट डिवाइस के अनुसार आपका route of drug administration तय होता है। जैसे कि आप अगर आई इंजेक्शन लगाओगे तो इंजेक्शन में आपका डिफरेंट टाइप ऑफ इंजेक्शन आता है, सबक्यूटेनियस इंजेक्शन आता है, आपका इंट्राडर्मल इंजेक्शन आता है, इंट्रावेनस इंजेक्शन आता है। तो हर एक इंजेक्शन क्या एक ही जगह पर दिया जाता है? नहीं ना। तो हर एक जो इंजेक्शन होता है उसका एक स्पेसिफिक टाइप होता है। जैसे इंट्रावेनस आप उसको वेन में ही इंसर्ट करोगे, इंट्रा आर्टेरियल आप उसको आर्टरी में ही इंजे एडमिनिस्ट्रेशन करोगे, और आप इंट्रा पेरिटोनियल आपको पेरिटोनियल कैविटी में इसे इंसर्ट करना पड़ेगा, इसे इंजेक्ट करना पड़ेगा। जैसे सबक्यूटेनियस आपको सबक्यूटेनियस में भी ही करना पड़ेगा। आई बात समझ में? तो एडमिनिस्ट्रेशन का सीधा सा मतलब यही है, to administer the drug. Okay, so drug का नेचर जो होगा उस हिसाब से हम एडमिनिस्ट्रेशन करेंगे। अब आप कहोगे कि सर ड्रग का भी नेचर होता है। यस, ड्रग का भी नेचर होता है। तो ड्रग का जो नेचर होता है, मान लीजिए water soluble drug, water soluble drug को क्या आप इंट्रा, इंट्रावेनस में दोगे? नहीं ना। आप उससे सॉरी, आप जितने भी वाटर सॉल्युबल ड्रग है तो आप क्या करोगे, उसको ओरल रूट में दोगे, क्योंकि वाटर सॉल्युबल मतलब हमारे स्टोमक में बॉडी फ्लूइड प्रेजेंट होता है। तो ये जब आप टैबलेट कैप्सूल कंज्यूम करोगे तो ये क्या होगा, वाटर में सॉल्युबल होगा, तभी तो जाकर के ऑब्जर्व होगा एंड वो अपना फार्माकोलॉजिकल एक्शन प्रोड्यूस करेगा। ओके, तो जो drug oily soluble, oil soluble या जिसको बोलते हैं लिपिड, लिपिड मतलब क्या है, फैट। सो फैट सॉल्युबल जो ड्रग होता है वो जनरली कहाँ पर दिया जाता है, आपका इंट्रामस्कुलर मसल में दिया जाता है, क्योंकि फैट वहाँ पर प्रेजेंट है। तो एडमिनिस्ट्रेशन का सिद्धांत यही है, एडमिनिस्ट्रेशन का कंसेप्ट यही है। इसीलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि पहले नॉलेज बाद में प्रैक्टिकल, लेकिन आज के दुनिया में पहले प्रैक्टिकल बाद में नॉलेज, तो ये कहीं ना कहीं गड़बड़ हो रहा है। और ये आने वाले समय में आप, आप देखोगे कि सारा व्यवस्था जितना होता है वो कि, किस तरह से चरमरा जाएगा। ओके, हेल्थ सेक्टर में जो अभी हो रहा है वो बहुत अच्छा नहीं हो रहा है। एक तो फेवरेटिज्म का कंसेप्ट ज़्यादा हावी हो रहा है, मुझे समझ में नहीं आता है कैसे कैसे लोग यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं। ओके, एनीवेज, जिसका जो काम है वो तो अपना काम करेगा, हम अपना काम करेंगे। ओके, now.
Pharmacological action. So route of a drug administration मैंने आपको डिटेल में समझा दिया कि रूट क्या होता है, ड्रग क्या होता है, एडमिनिस्ट्रेशन क्या होता है। ओके, नाउ यहाँ पर एक लाइन यहाँ पर देखो, पढ़ो, the way और path by which the drug moves and gives it pharmacological action. अच्छा, आप मुझे बताओ, आपको अभी फीवर हुआ है, आप जब आपको फीवर हुआ है तब आप क्या करोगे? पैरासीटामोल कंज्यूम करोगे, ठीक है ना। जब आप पैरासीटामोल कंज्यूम करोगे तो ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि पैरासीटामोल आप ले रहे हो और, अ, सिर्फ आपका फीवर ठीक हो जाएगा, ऐसा तो नहीं, ऐसा होता है क्या? तो पैरासीटामोल के साथ है आपको ये चीज़ भी समझना चाहिए कि उसके साथ साइड इफेक्ट भी जुड़ा हुआ है, उसके साथ एलर्जिक रिएक्शन भी जुड़ा हुआ है, उसके साथ कंट्रा इंडिकेशन भी जुड़ा हुआ है, उसके साथ बॉडी का डिफरेंट आयन लेवल, ये जो मॉनिटरिंग पैरामीटर जो होता है ना, एक ड्रग लेने से सोडियम लेवल गिर जाता है, पोटेशियम लेवल बढ़ जाता है, तो ये भी तो जो हलचल पैदा होगी बॉडी में, ये भी तो आपको देखना पड़ेगा। तो ये फार्माकोलॉजिकल एक्शन यही कहता है। सो फार्माकोलॉजिकल एक्शन में आपका डिजायरेबल एक्शन आता है एंड अनडिजायरेबल एक्शन भी आता है। जब आप पैरासीटामोल कंज्यूम करोगे तो आपका फीवर ठीक हो जाएगा, फीवर ठीक हो जाएगा, लेकिन सिर्फ क्या फीवर ठीक होगा? उसके चलते जितने भी पैरासीटामोल का जो साइड इफेक्ट होता है, क्या वो आपको नहीं होगा? वो होगा, लीवर फेलियर होगा। पैरासीटामोल का मैक्सिमम डेली डोज कितना होता है? फोर ग्राम होता है। फोर ग्राम आप ले करके देखो और आपका लीवर का हालत देखो, जा करके लीवर फंक्शन टेस्ट करो, क्या रिपोर्ट आता है आपको पता चल जाएगा। तो आपको अनडिजायरेबल एक्शन भी मिलेगा। सिक्के का दो पहलू है, अगर एक साइड विजय हो रहा है तो दूसरी साइड क्या हो रहा है, पराजय भी चाख रहा है। तो ये चीज साथ साथ चलता है। इसीलिए मैं कहता हूँ हमेशा आप नॉलेज को साथ लेकर के चलो, ना कि सिर्फ हम एक ही दिशा में काम करेंगे तो ये होने वाला नहीं है। ठीक है, I hope आपको समझ में आ, आ गया होगा। Now selection of a route depends upon, so जब हम किसी भी रूट को हम सिलेक्ट करते हैं तो उसके लिए कई प्रकार के पैरामीटर होते हैं, कई प्रकार के क्या होता है, पैरामीटर होता है। ऐसे ही ना क्या हम मुंह में कोई चीज़ घुसा लेंगे, वेन में कोई चीज़ घुसा लेंगे, आपके अनस वाला रीजन में जिस रीजन से आप मल त्याग कर रहे हो उसमें घुसा लेंगे, सबक्यूटेनियस में घुसा लेंगे। तो हर एक चीज़ का एक कायदा होता है, हर एक चीज़ का एक कानून होता है और हर एक चीज़ का एक खूबसूरती होता है। तो हम उस हिसाब से काम करेंगे, मनमानी से काम नहीं चलेगा यहाँ पर। तो जब हम रूट डिसाइड करेंगे तो रूट का भी एक पैमाना होता है कि किस कौन सा कौन सा एक पैरामीटर होता है एंड कौन सा कौन सा एक डिफरेंट क्राइटेरिया होता है जिसके चलते हम रूट सिर्फ वही रूट को हम चुनेंगे और बाध्य भी बन जाएंगे। मैं आगे चल करके बताऊंगा कि हम कैसे बाध्य बन जाते हैं कि एक ही रूट को हम पकड़ेंगे। ओके, सो इसके लिए देखो पहला जो पैमाना आता है वो होता है क्या, physical and chemical properties of a drug. Okay, so आप अभी कहोगे कि सर ड्रग का एक फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टी क्या होता है? देखो होता है, सीधी बात बोल रहा हूं, ड्रग का भी फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज होता है, ये दोनों प्रॉपर्टीज होता है, फिजिकल भी होता है केमिकल भी होता है, ठीक है। एंड ये फिजिकल केमिकल प्रॉपर्टी किसका होता है, ड्रग का होता है। आई बात समझ में? अब ड्रग का कौन सा कौन सा फिजिकल केमिकल प्रॉपर्टी होता है, जैसे कि सॉलिड होता है, लिक्विड होता है, गैस होता है, सॉल्युबिलिटी होता है, ठीक है ना। तो सॉलिड में आपको जैसे आपने बहुत नाम सुना होगा सॉलिड में, जैसे क्या है आपका जितने भी tablet, capsule, okay, these are called solid dosage form. Okay, pharmaceutics जब मैं आपको पढ़ाऊंगा तो फार्मास्यूटिक्स में यही सारा आएगा, सॉलिड डोसेज फॉर्म में क्या क्या आता है। Okay, then liquid dosage form, तो ड्रग लिक्विड डोसेज फॉर्म में भी एग्जिस्ट करते हैं। आपने देखा होगा अगर कहीं पर कोई पे, पे, पेडियाट्रिशियन होता है तो वो बच्चों को लिक्विड देता है, क्योंकि बच्चों सॉलिड डोसेज फॉर्म का मेडिकामेंट नहीं ले पाएंगे। ओके, जो एक साल का बंदा है या फिर कोई भी हो, एडल्ट भी होता है, क्या उसको हम नहीं देते हैं आपका ये जो क्या होता है ब्रोंकोडाइलेटर जो होता है, ओके, तो वो क्या प्रेस्क्राइब नहीं होता है? तो एडल्ट के लिए भी प्रेस्क्राइब होता है। ओके, देन गैस, तो गैस भी एग्जिस्ट करते हैं। गैस का बेहतर एग्जाम्पल आपका क्या होता है, आपका जो जनरल एनेस्थेटिक वाला जो होता है, ओके, जो एनेस्थेसिया ऑपरेशन, ऑपरेशन कर, करने से जो उसके पूर्व का जो स्टेज होता है तो वहाँ पर जनरल एनेस्थेसिया दिया जाता है, तो उस समय गैस फॉर्मुलेशन में हमें चाहिए। ओके, तो इस तरह से physical and chemical properties of a drug होता है।
ओके, एंड सॉल्युबिलिटी क्या है? सॉल्युबिलिटी मतलब आप देखो ना, ड्रग वाटर सॉल्युबल भी होता है एंड ड्रग लिपिड सॉल्युबल भी होता है। ओके, तो वाटर सॉल्युबल जो ड्रग होता है वो जनरली, अ, क्या होता है, आपका टैबलेट होता है, कैप्सूल होता है। तो आप क्या करते हो, यहाँ पर देखो इस एक डायग्राम में मैं आपको समझा रहा हूँ। ये मान लीजिए एक टैबलेट है, जब इसको हम कंज्यूम करा तो ये क्या गया, हमारे स्टोमक में गया, और स्टोमक में क्या है, बॉडी फ्लूइड प्रेजेंट है। तो ये क्या होगा, वो ये एक बड़ा टुकड़ा क्या होगा, छोटे छोटे टुकड़ा में क्या होगा, डिसइंटीग्रेट हो जाएगा। देन डिसइंटीग्रेट होने के बाद ये क्या होगा, डिजोल्यूशन हो जाएगा, मतलब इस चीज़ के साथ ये मिक्स हो जाएगा। देन ये क्या होगा, धीरे धीरे पास होगा, पास होकर के ये स्मॉल इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन होकर के लार्ज इंटेस्टाइन में जाता है। इस तरह से ऑब्जर्वेशन, डिस्ट्रीब्यूशन, मेटाबॉलिज्म, एक्सक्रीशन, मतलब फार्माकोकाइनेटिक प्रोफाइल चालू हो जाता है। ओके, ये हम बाद में डिस्कशन करेंगे, सिर्फ यहाँ पर मैं एक हिंट दे रहा हूँ। ओके, सो सॉल्युबिलिटी आई बात समझ में कि जो वाटर सॉल्युबल होता है वो जनरली हम ओरल रूट में लेते हैं, एंड जो लिपिड सॉल्युबल जो ड्रग होता है, सॉल्युबिलिटी, हम सॉल्युबिलिटी के ऊपर चर्चा कर रहे हैं, तो जो लिपिड सॉल्युबल होगा वो जनरली कहाँ पर दिया जाएगा, आपके फैट में दिया जाएगा। कहाँ पर दिया जाएगा भाई, लिपिड सॉल्युबल ड्रग, आप इसको लिख सकते हो lipid soluble drug. Lipid soluble जो ड्रग होता है वो जनरली आपके किस एरिया में दिया जाता है, मसल वाला एरिया में, आपका deltoid muscle, gluteal muscle, there are various thing. Okay, so इसमें दिया जाता है। सॉरी, यहाँ पर लिप सॉल्युबल लिख दिया। ओके, सो ये होता है आपका lipid soluble. Okay, lipid, lipid soluble. Okay, now solid को समझ में आ गया, सॉलिड का एग्जाम्पल हो गया आपका टैबलेट, कैप्सूल। लिक्विड का वही सेम, अ, फॉर्म जो, अ, हम यूज करते हैं, जो सिरप होता है, syrup, okay, it is a best example of liquid preparation. Gas में आपका आ गया अनेस्थेसिया। ओके, सॉल्युबिलिटी में आपका आ गया वाटर सॉल्युबल, लिपिड सॉल्युबल वाला concept. Okay, now next move to the site of desired action. Site of desired action कहने का क्या मतलब है कि हमें किस साइट में एक्शन चाहिए। मान लीजिए मैं अभी रेसिंग कर रहा हूँ, मान लीजिए मैं अभी 100 मीटर का रनिंग कर रहा हूँ। अब रन करते करते मैं गिर गया। जब मैं गिर गया तो मेरे हाथ में चोट आया, तो मुझे यहाँ पर प्रॉब्लम है, तो मुझे क्या चाहिए? लोकलाइज्ड इफेक्ट चाहिए। जब मुझे लोकलाइज्ड इफेक्ट चाहिए तो ये क्या हो गया? हाथ एक साइड हो गया, हमारा हैंड एक साइड हो गया। तो इस पर्टिकुलर एरिया में मुझे क्या चाहिए? मेडिकामेंट चाहिए या ड्रग चाहिए। तो इसी को बोला जाता है site of a desired action. And generalised क्या होता है? जो आपका टोटल सिस्टमिक जो सर्कुलेशन वाला टोटल बॉडी जो होता है वो जनरलाइज्ड होता है, जो आम तौर पर होता है। Okay, that is known as generalised. Okay, then और एक होता है rate and extent of absorption of a drug. Rate मतलब किस हार में, एक्सटेंट मतलब किस हद तक, एब्जॉर्प्शन ऑफ ड्रग मतलब ड्रग का एब्जॉर्प्शन होता है। ओके, तो इस चीज को बोला जाता है क्या? Bio availability. So bio availability कहने का मतलब क्या है? As the term indicate bio and availability, मतलब लाइफ का अवेलेबिलिटी होना। तो लाइफ का अवेलेबिलिटी क्या होता है? तो हम फार्मेसी पढ़ रहे हैं, हम ड्रग के बारे में पढ़ रहे हैं, तो यहाँ पर किसकी अवेलेबिलिटी होगी? ड्रग की अवेलेबिलिटी होगी। कहाँ पर? बायो पर। बायो मीन्स क्या है? लाइफ। एंड लाइफ का मीनिंग क्या है? हम एलोपैथिक साइंस पढ़ रहे हैं तो लाइफ का मतलब सीधा मीनिंग आएगा मेल और फीमेल। ओके, इससे तो ज़्यादा कुछ नहीं। तो बायो अवेलेबिलिटी का मतलब क्या है? Amount of a drug administered by the whatever may be the pharmacy or doctor or any technical person who administered the drug, and, uh, let's say the technical per- person administered 500 milligrams of paracetamol to you, whether it may, may be oral route or, uh, IV route, that doesn't matter, but matter is the technical person administered the drug to your body, okay, by any other route, okay, and the drug after administration the drug, how much of the drug enter into the systemic circulation is known as bioavailability. मतलब हमने 500 mg का पैरासीटामोल एडमिनिस्टर्ड किया, जब ये एब्जॉर्प्शन, डिस्ट्रीब्यूशन, मेटाबॉलिज्म, एक्सक्रीशन हो करके इसके बीच में, मतलब एक्सक्रीशन से पहले, एक्सक्रीशन से पहले क्या आएगा? मेटाबॉलिज्म आएगा। तो मेटाबॉलिज्म के अंदर हमारे सिस्टमिक सर्कुलेशन, सिस्टमिक सर्कुलेशन कहने का क्या मतलब है? हमारे बॉडी में थ्रू आउट द बॉडी में क्या होता है? ब्लड सर्कुलेट होता है। तो इसी ब्लड सर्कुलेशन के अंदर कितना mg of paracetamol already विद्यमान है, इस चीज़ को बोला जाता है बायो अवेलेबिलिटी। आई बात समझ में? इसीलिए इसको कहा जाता है बायो अवेलेबिलिटी, मतलब availability of a drug in human beings, particularly in systemic circulation, that is known as bioavailability. Okay, I hope understand. Then next go for that is called to metabolism of a drug. Metabolism, metabolism का कंसेप्ट क्या है? मेटाबॉलिज्म मतलब कोई चीज़ का चेंज हो जाना। सो मेटाबॉलिज्म का सिंपल आप ये मीनिंग निकाल सकते हो। मेटाबॉलिज्म का अर्थ होता है, क्या होता है? चेंज। किसी भी चीज़ का चेंज हो जाना को बोलते हैं मेटाबॉलिज्म। अब मेटाबॉलिज्म में क्या होता है? Highly toxic material less toxic material में चेंज हो सकता है। आपका एक्टिव कंपाउंड इनएक्टिव में कन्वर्ट हो सकता है। हाईली कॉम्प्लेक्स जो, अ, ड्रग मॉलिक्यूल होता है वो लेस में कन्वर्ट हो सकता है। इनएक्टिव ड्रग एक्टिव में, एक्टिव ड्रग इनएक्टिव में। तो इस चीज़ को बोला जाता है मेटाबॉलिज्म। ओके, जब मेटाबॉलिज्म ऑफ ड्रग की बात की जाती है तो दो कंसेप्ट आता है मुख्य तौर पर, और इसको बोला जाता है फास्ट पास मेटाबॉलिज्म और एक होता है bypass metabolism. Okay, then fast pass metabolism किसी को बोला जाता है। अब ये देखो, फास्ट पास मेटाबॉलिज्म में जनरली क्या होता है, देखो हमारे बॉडी में एक होता है सिस्टमिक सर्कुलेशन। सिस्टमिक सर्कुलेशन का सीधा मतलब क्या है, आपका ब्लड का सर्कुलेशन होना। और ब्लड किस तरह से सर्कुलेट करता है, आपके वेन के थ्रू सर्कुलेट करता है। ओके, सो जितने भी यहाँ पर होता है आर्टरीज, सॉरी जितने भी blood capillaries, okay, all things, मैंने सिर्फ वेन कह दिया मतलब आपको बाकी चीज़ समझ, समझ में आ जाना चाहिए। Okay, so in our body blood is circulated throughout the body, throughout the body. Okay, तो ये होता है आपका सिस्टमिक सर्कुलेशन, एंड एक होता है आपका थ्रू आउट द बॉडी में एक मूवमेंट। ओके, इस तरह से आप समझो। तो मान लीजिए ये हो गया एक टैबलेट जिसको मैं बोला ये एक solid dosage form. Okay, so ये क्या कर रहा है, मान लीजिए अभी आपको फीवर हुआ है तो आप पैरासीटामोल कंज्यूम कर रहे हो। ओके, तो ये पैरासीटामोल क्या जाएगा, स्टोमक में जाएगा। जब ये स्टोमक में जाएगा, ये बड़ा टुकड़ा, लेट से ये 500 mg वाला पैरासीटामोल, ये क्या होगा, छोटे छोटे टुकड़े में ये क्या हो जाएगा, विखंडित हो जाएगा। क्यों विखंडित हो, हो जाएगा? क्योंकि स्टोमक में आपका हाइड्रोक्लोरिक एसिड प्रेजेंट है एंड बॉडी में क्या होता है, different body fluids are present होता है, तो इसके चलते ये बड़ा टुकड़ा क्या हो जाएगा, डिसइंटीग्रेशन हो जाएगा। मतलब बड़ा टुकड़ा, बड़ा जो होता है वो छोटे छोटे दाने में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड यही स्टोमक वाले रीजन में क्या होगा, डिसइंटीग्रेशन होने के बाद ये क्या होगा, डिजोल्यूशन हो जाएगा, मतलब ये मिक्स हो जाएगा। जब ये मिक्स हो जाएगा तब ये क्या होगा, जीआईटी को फॉलो करते हुए ये स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन ऐसे करके आएगा। जब ये बेसिकली कहाँ पर ये आएगा, स्मॉल इंटेस्टाइन में आएगा। जब स्मॉल इंटेस्टाइन में आएगा तो ये डिफरेंट कैरियर मेडिएटेड एक ट्रांसपोर्ट होता है, जो मैं आगे चल करके आपको समझाऊंगा कैरियर मेडिएटेड ट्रांसपोर्ट क्या होता है। तो कैरियर मेडिएटेड ट्रांसपोर्ट क्या होता है, जनरली एक आइडिया दे देता हूँ। आपने सुना होगा pinocytosis, active transport, passive transport. So these are, these are your what, these are your transport system. Okay, जब ये जितने भी ड्रग होता है ये स्मॉल इंटेस्टाइन लार्ज इंटेस्टाइन होकर के जब गुजरता है तो बेसिकली जब स्मॉल इंटेस्टाइन में आएगा तो डिफरेंट कैरियर मेडिएटेड ट्रांसपोर्ट को ये क्या करेगा, क्रॉस करेगा। क्रॉस करने के बाद यहाँ पर there are different blood vessel are present. Okay, तो ये क्या होगा, इस ब्लड वेसल में ये ड्रग क्या होगा, एब्जॉर्प्शन होगा। जब ये एब्जॉर्प्शन हो जाएगा, हमेशा याद रखो एब्जॉर्प्शन होने के बाद ड्रग सीधा जाएगा क्या, मेटाबॉलिज्म के प्रोसेस को। एब्जॉर्प्शन देन हो गया क्या, डिस्ट्रीब्यूशन। एब्जॉर्प्शन के बाद क्या होगा, डिस्ट्रीब्यूशन। देखो यहाँ पर ये था तो ये डिस्ट्रीब्यूट हुए ना, ये स्मॉल इंटेस्टाइन तक आया, फिर ये कहाँ तक गया, ये ब्लड वेसल में गया, तो यहाँ पर ये एब्जॉर्प्शन होगा। देन एब्जॉर्प्शन होने के बाद, ये ड्रग एब्जॉर्प्शन होने के बाद ये क्या होगा, डिस्ट्रीब्यूशन होगा। डिस्ट्रीब्यूशन के लिए कहाँ तक जाएगा, ये लीवर तक जाएगा। किस रास्ते में ये जाएगा, एक हेपाटिक पोर्टल वेन एक होता है। ओके, हेपाटिक पोर्टल वेन ये क्या करेगा, इस चीज़ को लेकर कर लीवर में जाएगा। अब जब लीवर में ये जाएगा, लीवर में क्या होता है, आपका मेटाबॉलिज्म प्रोसेस शुरू होता है। तो ये क्या करेगा, हाईली टॉक्सिक मटेरियल को लेस टॉक्सिक मटेरियल में कन्वर्ट कर देगा, कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल को सिंपल मॉलिक्यूल में कन्वर्ट कर देगा, इनएक्टिव मटेरियल को एक्टिव मटेरियल, इनएक्टिव ड्रग को एक्टिव ड्रग, एक्टिव ड्रग को इनएक्टिव ड्रग, इस तरह से ये मेटाबॉलिज्म करता है। जब ये मेटाबॉलिज्म करता है तब जाकर के क्या होता है, यहाँ पर different blood vessel are also present. जब मेटाबॉलिज्म होने के बाद ये ब्लड वेसल में क्या होगा, ये ड्रग चला जाएगा। जब ये चला जाएगा तो ये, ये क्या होगा, blood, blood is circulated through our system. तो क्या होगा, आपके बॉडी में जो ड्रग आपने पैरासीटामोल कंज्यूम किया था, जो यहाँ पर आपने पैरासीटामोल लिया था, तो ये थ्रू आउट द बॉडी आपका सर्कुलेट हो जाएगा। और जहाँ पर इस ड्रग को एक्शन देना है वहाँ पर ये चला जा करके उसी जगह पर ये एक्शन देगा। I hope you understand. Okay, and ये जो टोटली जो फेनोमेनन होता है, ये जो टोटली एक साइक्लिक प्रोसेस हुआ है, इस चीज़ को बोला जाता है क्या, इस चीज़ को बोला जाता है आपका फास्ट पास मेटाबॉलिज्म। ओके, अब ये फास्ट पास मेटाबॉलिज्म इसे क्यों कहते हैं, ओके, अब ये समझ, समझो। लेकिन इस चीज़ को समझने से पहले अब एक चीज़ समझो, बाईपास क्या होता है। जब आप बाईपास समझ जाओगे तो आप फास्ट पास मेटाबॉलिज्म समझ जाओगे। ओके, तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर एक सिटी है, ये ए सिटी है और ये बी सिटी है। तो ए से अगर मैं बी तक जाऊंगा, ओके, तो इसको मैं क्या कहूँगा, फास्ट पास, क्योंकि ये मैं फास्ट गया, फास्ट गया, इसलिए इसको कहा जाता है फास्ट पास। ओके, लेकिन अगर मैं ए से बी तक जाने के लिए मैं अगर कोई दूसरा रास्ता अगर मुड़ करके जाऊंगा तो इस चीज़ को मैं क्या कहूँगा, बाईपास कहूँगा। एंड जब हमारे बॉडी के विषय में चर्चा होती है तो हमेशा याद रखना, बाईपास मेटाबॉलिज्म में जो भी ड्रग हम यूज करते हैं या जो, जो भी ड्रग यूज करते हैं वो जनरली आमतौर पर फास्ट पास से ज़्यादा इफेक्टिव होता है। हमेशा याद रखो, बाईपास में जो भी ड्रग हम यूज करेंगे वो जनरली क्या होगा, Onset of action, onset of action क्या होगा, क्विक होगा, ठीक है। एंड ड्रग का जो मैक्सिमम बायो अवेलेबिलिटी होता होगा वो बहुत ही ज़्यादा होगा, ठीक है, ओके। देन अभी प्रश्न यहाँ पर ये उठता है कि फास्ट पास क्या होता है। तो देखो, आपने ए से बी जाने के लिए इतना बड़ा लंबा चौड़ा, देखो यहाँ पर तो मैंने एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दिया है, लेकिन क्या ये स्ट्रेट लाइन, ये बॉडी में क्या स्ट्रेट लाइन होता है? नहीं होता है। सिर्फ आपको समझाने के लिए ये चीज़ मैं बोल रहा हूँ। लेकिन देखो यहाँ पर मैंने सॉलिड डोसेज फॉर्म में एक टैबलेट कंज्यूम किया, ये जाएगा क्या होगा, ये बड़ा टुकड़ा क्या होगा, डिसइंटीग्रेशन होगा, एंड उसके बाद ये डिजोल्यूशन होगा, देन आफ्टर ये क्या होगा, small intestine large intestine cross करते हुए ये क्या होगा, डिफरेंट कैरियर मेडिएटेड ट्रांसपोर्ट को अतिक्रम करते हुए ब्लड वेसल में आकर के ये ऑब्जर्प्शन होगा, देन डिस्ट्रीब्यूशन होगा, देन मेटाबॉलिज्म होगा, उसके बाद क्या होगा, ड्रग अपना एक्शन देगा। तो ये देखो ये कितना पेचीदा मामला है, ये इतना मूव करके जाती है। लेकिन जब अगर आईवी रूट में मान लो ये एक वेन है, मैं यहाँ पर एक ड्रग इंजेक्ट कर रहा हूँ आईवी, तो ये सीधा क्या होगा, हमारे सिस्टमिक सर्कुलेशन में जाएगा। वो पैरासीटामोल हो या कोई भी ड्रग हो, लेट से आपका सेफ्ट्रियाक्सोन हो, मैं इस ब्लड वेसल में क्या होता है, सेफ्ट्रियाक्सोन को इंजेक्ट कर दिया वन ग्राम या टू ग्राम कुछ भी मैं इंजेक्ट कर दिया, तो आईवी का बायो अवेलेबिलिटी आप सभी को पता होगा, आईवी रूट का बायो अवेलेबिलिटी आपका हंड्रेड परसेंट होता है। तो मैं अगर आपको सेफ्ट्रियाक्सोन टू ग्राम भी अगर आईवी इंजेक्ट करूंगा तो इसका बायो अवेलेबिलिटी कितना होगा, टू ग्राम ही होगा, ओके, क्योंकि ये डायरेक्ट सिस्टमिक सर्कुलेशन में एंटर कर रहा है। लेकिन इसीलिए इसको क्या कहा जाता है, फास्ट पास मेटाबॉलिज्म। इस चीज़ को इसीलिए कहा जाता है फास्ट पास मेटाबॉलिज्म, क्योंकि, क्योंकि देखो यहाँ पर लीवर मेटाबॉलिज्म क्या करता है, इसको मेटाबॉलिज्म पहले करता है लीवर, इसीलिए इसको कहा जाता है फास्ट पास मेटाबॉलिज्म। लेकिन यहाँ पर कोई मेटाबॉलिज्म ऐसा कुछ इतना नहीं होता है जितना इसमें होता है। इसमें जितना प्रोसेस कैरिड आउट होता है, ओरल, पर्टिकुलरली ओरल रूट को अगर हम कंसिडर करेंगे तो इसमें जितना होता है मेटाबॉलिज्म कंसेप्ट इसमें इतना नहीं होता है, ये डायरेक्ट एक्शन के लिए रेडी रहता है, ठीक है, इसीलिए इसका बायोअवेलेबिलिटी क्या होता है, हंड्रेड परसेंट होता है, ठीक है।
एंड हमेशा याद रखो आईवी रूट में जो भी ड्रग दिया जाता है वो जनरली वाटर सोल्यूबल ड्रग होता है, ठीक है, क्योंकि blood is a fluid connective tissue, तो फ्लूइड मतलब क्या हो गया, वाटर हो गया। तो इसीलिए ब्लड में या सॉरी वेन में जो आप ड्रग इंजेक्ट करोगे वो जनरली क्या होगा, वाटर सोल्यूबल ड्रग ही होगा। Okay, so fast pass metabolism क्या किसको कहा जाता है, बाईपास मेटाबॉलिज्म किसको कहा जाता है, आपने समझ लिया। बाईपास इसको क्या क्यों कहा जाएगा, क्योंकि ये लीवर को क्रॉस करेगा, ये लीवर को क्रॉस करेगा। देखो आईवी रूट में मैं सेफ्ट्रियाक्सोन दे रहा था टू ग्राम, तो डायरेक्ट ये वेन में गया ना, जब ये वेन में गया तो यहाँ पर लीवर, लीवर का कॉन्सेप्ट आया नहीं आया, ये सीधा जाएगा आपका ब्लड में, ये सिस्टमिक सर्कुलेशन में जाएगा। लेकिन अगर आप सॉलिड डोसेज फॉर्म आप अगर ले लोगे टैबलेट या कैप्सूल, ये क्या होगा, ये आपके स्टोमक में जाएगा, देन जीआईटी क्रॉस हुए स्मॉल इंटेस्टाइन में जाएगा, कैरियर मेडिएटेड ट्रांसपोर्ट में जाएगा, यहाँ पर ऑब्जर्वेशन होगा, उसके बाद डिस्ट्रीब्यूशन होगा, डिफरेंट बॉडी कंपार्टमेंट को ये डिस्ट्रीब्यूशन होगा, देन लीवर में जाएगा। लीवर हो गया आपका मेटाबॉलिज्म का नंबर वन साइट, तो यहाँ पर ड्रग का मेटाबॉलिज्म होने के बाद यहाँ पर क्या होता है, different blood vessel are present, तो यहाँ पर ये क्या होगा, डिफ्यूज होकर के ये बॉडी में चला जाएगा। तो इस चीज़ को बोला जाता है fast pass metabolism. Okay, so ये फास्ट पास मेटाबॉलिज्म इसीलिए इसको कहा जाता है। Okay, now rapidity of a response क्या होता है, इस चीज़ को समझो। ओके, रैपिडिटी ऑफ अ रेस्पॉन्स, तो रैपिडिटी ऑफ रेस्पॉन्स में जनरली क्या होता है, मान लीजिए आप अभी, अ, एक बंदे, एक बंदा जो है वो बाइक में पूरा 200 स्पीड से वो बाइक को चला रहा था। अब क्या होगा, उसका बाइक एक्सीडेंट हो गया। जब उसका बाइक एक्सीडेंट हो गया, उसको तो सीवियर इंजुरी आ गया, सीवियर इंजुरी आ गया। अब आप सोचो उसको पूरा critical surgical operation carried out करने का है, तो आप तब क्या ओरल रूट में उसको टैबलेट कैप्सूल दे करके ठीक करोगे? आपके पास ऑप्शन है। मैंने इसीलिए पिछले अभी कुछ देर पहले इसीलिए कहा था कि route of drug administration एक ऐसा चीज़ है जो हमें बाध्य कर देता है कि आप उसी रूट को ही चुनेंगे।
अब देखो यहाँ पर ऐसे केस आ गया, जब कोई व्यक्ति सीवियर एक्सीडेंट होता है, ट्रामाटिक सर्जरी होता है, तब हम ये बाध्य हो जाते हैं कि उसको हम किस मार्ग में देंगे, आपका इंट्रावेनस मार्ग में देंगे। क्योंकि अगर हम इंट्रावेनस अगर देंगे, इंट्रावेनस अगर डोज देंगे तो वो क्या होगा, हंड्रेड परसेंट बायो अवेलेबिलिटी क्या होगा, मेंटेन होगा। और जब हंड्रेड परसेंट बायो अवेलेबिलिटी देंगे तो क्या होगा, क्विक ऑनसेट ऑफ एक्शन होगा, क्विक ऑनसेट ऑफ एक्शन होगा एंड क्या होगा, क्विक रिकवरी भी होगा, क्विक रिकवरी। लेकिन अगर आप ओरल डोसेज फॉर्म अगर कोई दोगे, टैबलेट कैप्सूल दोगे, तो इतना क्विक रिकवरी होगा नहीं और दूसरा पेशेंट भी अनकॉन्शियस है तो आप ऐसे भी दे नहीं सकते हो। Okay, so rapidity of response क्या होता है, I hope आपको समझ में आ गया होगा। ओके, नाउ दूसरा होता है कंडीशन ऑफ अ पेशेंट, मतलब पेशेंट का कंडीशन क्या होता है। अभी अभी वही सेम एग्जाम्पल आप ले सकते हो, मान या फिर और एक एग्जाम्पल हम लेते हैं, मान लीजिए एक पेशेंट को वोमिटिंग हुआ है, तो ये भी तो एक पेशेंट का कंडीशन हुआ ना। एक पेशेंट को वोमिटिंग हुआ है और उस पेशेंट को आप ओरल डोसेज फॉर्म कोई दे रहे हो। अब बताओ मुझे, क्या वो पेशेंट, अ, अगर कंज्यूम कर लिया टैबलेट तो वो तो उसको फिर से एक्सपेल आउट कर देगा, वो तो फिर से वोमिटिंग कर देगा। तो इस केस में क्या होता है, हमें आईवी रूट में जाना चाहिए। इसलिए आपने कई बार देखा होगा, अ, आप अगर, अ, hospital में काम किए होंगे तो आप, आपने ये देखा होगा, जब वोमिटिंग सीवियर किसी को वोमिटिंग आता है तो इंट्रावेनस रूट प्रिफर किया जाता है। क्यों? क्योंकि ड्रग को अगर हम देंगे ओरल रूट में, अगर टैबलेट देंगे तो ऑलरेडी वो वोमिटिंग कर देगा, तो हमारा ड्रग देने का कोई मतलब ही नहीं, कोई लॉजिक ही नहीं। जब हम ड्रग दे रहे हैं और वो एक्सपेल आउट कर रहा है तो हमारा ड्रग देने का मोटिव क्या रहेगा, मोटो क्या रहेगा, कुछ नहीं रहेगा। हम देंगे वो उसको एक्सपेल आउट कर देगा। लेकिन हाँ, अगर हम इंट्रावेनस रूट में देंगे तो क्या होगा, क्विक रिकवरी होगा, क्विक, अ, आपका ऑनसेट ऑफ एक्शन होगा, तो उसका वोमिटिंग ठीक हो जाएगा। तो ये होता है कंडीशन ऑफ अ पेशेंट। तो आप इसको इंग्लिश में पूरा अच्छे से बना करके लिख सकते हो। ओके, मैंने जो आपको हिंदी में समझाया इस चीज़ को आप अगर हिंदी मीडियम वाले हैं हिंदी में लिखो, इंग्लिश मीडियम वाले हो तो इंग्लिश में लिखो। Okay, then now route of a drug administration. Okay, so route of a drug administration का जो क्लासिफिकेशन होता है वो जनरली बहुत टाइप टू टाइप वैरी करता है, लेकिन आज हम जिस क्लासिफिकेशन को स्टडी करेंगे वो जनरली दो भागों में डिवाइडेड है। एक होता है आपका enteral route, दूसरा होता है आपका parenteral route. Okay, enteral route को बोला जाता है क्या? Oral route. And parenteral route क्या होता है? पारा प्लस एंटरल। तो एंटरल मतलब हो गया ओरल, पारा क्या हो गया? बियॉन्ड। मतलब बियॉन्ड कहने का क्या मतलब है? अदर दैन ओरल रूट, मतलब ओरल रूट नहीं होना चाहिए। ओरल को छोड़ करके बाकी जितने भी रूट होता है वो क्या होता है? आपका parenteral route. लेकिन इसमें कुछ कुछ एक्सेप्शन भी है। मोटा तौर पर parenteral route क्या होता है? Other than oral route is known as parenteral route. मतलब जो माउथ में हम ड्रग जनरली आमतौर पर कंज्यूम करते हैं, माउथ को कैंसिल कर दो, बाकी जितने भी रूट होता है वो जनरली parenteral route होता है। लेकिन इसमें कुछ कुछ एक्सेप्शन भी है। तो क्या-क्या एक्सेप्शन है वो मैंने previous route of drug administration में एक वीडियो बनाया है, उसको भी आप देख सकते हो, और आज एक वीडियो और बना रहा हूँ, इसको भी आप देख सकते हो। ओके, सो पैरेंट्रल में पहले क्या आता है आपका sublingual route. Sublingual route generally क्या होता है? हमारे टंग के नीचे एक क्या होता है, एक मेडिकामेंट या ड्रग प्लेस किया जाता है। वो जनरली क्या होना चाहिए? लिपिड सॉल्युबल होना चाहिए। ओके, सो जब हम, अ, टंग के नीचे कोई मेडिकामेंट प्लेस करेंगे तो वो क्या होगा, वहाँ पर different blood capillaries are present. आपको कोई पूछ सकता है कि सबलिंगुअल रूट, सबलिंगुअल रूट आपका जनरली कहाँ पर जाता है? आपका ओरल में आप पूरा रहे हो ना ड्रग को। भाई आप अगर पैरासीटामोल टैबलेट को ले रहे हो तो ओरली में ओरली ले रहे हो, और सबलिंगुअल रूट भी क्या होता है, आपका ओरल रूट का एक पार्ट होता है। तो आपको कोई पूछ सकता है कि why sublingual route is not in enteral route but in parenteral route. तो आपको यहाँ पर ये बता उसको ये जवाब देना चाहिए कि सबलिंगुअल रूट में क्या होता है। जनरली सबलिंगुअल जो म्यूकोजा होता है उसमें different blood capillaries are present. तो जब हम सबलिंगुअल रूट में कोई भी मेडिकामेंट प्लेस करेंगे वो क्या होगा, डि-, डिजॉल्व होगा। डिजॉल्व होने के बाद क्या होगा, वो ब्लड कैपिलरीज में जाकर के सीधा सिस्टमिक सर्कुलेशन में जाएगा। वो फास्ट पास मेटाबॉलिज्म नहीं होगा, वो बाईपास कर जाएगा। ओके, वो बाईपास कर जाएगा। इसीलिए सबलिंगुअल रूट क्या होता है, parenteral route. Okay, then buccal route. Buccal route क्या होता है, आपका जो चीक होता है, चीक का एरिया को बोला जाता है buccal route. मतलब टंग, सॉरी, आपका जो टीथ एंड आपका जो, अ, inner lining of the cheek, okay, जो म्यूकोजल बैरियर होता है उसके बीच का जो रूट होता है उसको बोला जाता है buccal route. ओके, बचपन में आपने चॉकलेट खाया होगा तो चॉकलेट को कहाँ पर प्लेस करते हो आपको पता है, तो वही वाला होता है buccal route. ओके, देन होता है रेक्टल रूट। ओके, अच्छा, इसका एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस अभी जान लेते हैं। सबलिंगुअल रूट का एडवांटेजेस क्या होता है कि इसमें आपको एक तो रैपिड ऑनसेट ऑफ एक्शन दिखेगा, क्योंकि ये बहुत ही, अ, जल्दी अपना एक्शन प्रोड्यूस करता है। दूसरा होता है क्या, अगर मान लीजिए कोई बिट, इसका डिसएडवांटेजेस अगर हम देखेंगे सबलिंगुअल रूट का, तो आप बिटर, नसियस, ये जितने भी अनपैलेटेबल ड्रग होता है, ओके, तो इसको आप सबलिंगुअल रूट में नहीं दे सकते हो। उसी तरह से buccal route का भी एडवांटेजेस वही सेम है आज का जैसे सबलिंगुअल रूट का है, क्योंकि यहाँ पर भी उसका एडवांटेजेस सेम आएगा कि ये बाईपास कर जाएगा, ये लीवर, ये लीवर में नहीं जाएगा, ये भी सीधा सिस्टमिक सर्कुलेशन में जाएगा। क्योंकि बक-, buccal route जनरली क्या होता है, हमारे चीक का जो inner lining, inner mucosal lining होता है वहाँ पर भी रिच इन ब्लड वेसल होता है, तो ये सीधा सिस्टमिक सर्कुलेशन में जाएगा। तो buccal route का एडवांटेजेस में आप ये लिख सकते हो कि आपका एक बाईपास मेटाबॉलिज्म होगा, बाईपास होगा, ओके, ये फास्ट पास मेटाबॉलिज्म नहीं आएगा। एंड डिसएडवांटेजेस में लिख, लिख सकते हो कि bitter, nauseous, unpleasant drug can not be administered by this route. Okay, then होता है रेक्टल रूट। रेक्टल रूट में जनरली आपका क्या होता है, रेक्टल रूट में जनरली डाइजेपाम, इंडोमेथासिन इस टाइप का जितने भी होता है ये रेक्टल रूट में जाता है। इसका भी वही सेम लॉजिक, यहाँ पर भी आपका ब्लड वेसल प्रेजेंट होता है जो कि आपका क्या करते हैं, बाईपास मेटाबॉलिज्म करते हैं। ओके, ये फास्ट पास मेटाबॉलिज्म नहीं करेंगे। ओके, सो रेक्टल रूट का ये भी फायदा है कि ये बाईपास हो जाएगा तो आ, कम से कम ओरल रूट में जितना बायोअवेलेबिलिटी होता है उससे बेटर बायोअवेलेबिलिटी हमें रेक्टल रूट में मिलेगा। ओके, देन इसका डिसएडवांटेजेस क्या होता है, क्योंकि रेक्टल रूट में एक तो देखो कोई चीज़ घुसाओगे तो एक तो आपको थोड़ा बहुत स्किल आना चाहिए, दूसरा बात है ये एक आ, क्या होता है, एक सामाजिक रूप से इतना कंफर्टेबल भी नहीं होता है। ओके, इतना not comfortable, not easy. Okay, so ये होता है रेक्टल रूट का एक disadvantages. Then subcutaneous route, subcutaneous route generally क्या होता है, मान लीजिए ये हो गया आपका क्या, ये हो गया आपका subcutaneous route. जनरली आपका जो rich in nerve, subcutaneous route में जनरली क्या होता है, हमारा नर्व बहुत संख्या में नर्व होता है। ओके, तो इस subcutaneous route में आपका जनरली क्या होता है, इंसुलिन फिंसुलिन आपके थाई एरिया में जो होता है स्किन को थोड़ा ऊपर टेक देंगे और subcutaneous route में आपका ड्रग एडमिनिस्टर करेंगे। तो यहाँ पर क्या होता है, रिच इन नर्व होने के कारण ये आपका parenteral route of drug administration में आता है। Then inhalational route, inhalational route किसको बोलते हैं, आपका जितने भी वोलाटाइल ड्रग होता है। ओके, वोलाटाइल ड्रग को हम इनहेलेशन करते हैं ना, तो इसको बोला जाता है इनहेलेशनल रूट। ओके, देन होता है आपका nasal route. Nasal route में जनरली कौन से ड्रग जनरली दिया जाता है, G N R H agonist जितने ड्रग होता है ये जनरली nasal route में दिया जाता है, जो कि अभी इतना ये नहीं है। तो nasal route में आपने देखा होगा जो लिक्विड ड्रॉपलेट जो होता है वो क्या करते हैं, स्प्रे फॉर्म में दिया जाता है। ओके, स्प्रे करके दिया जाता है nasal route में। ओके, तो वहाँ पर क्या होता है, different blood vessel are present, blood capillaries are present, तो वो क्या होगा, सिस्टमिक सर्कुलेशन हो जाएगा। ओके, देन नेक्स्ट आता है आपका इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन जो होता है, रूट होता है। तो ये जनरली आपका डेल्टॉइड मसल, ग्लूटियल मसल में ये दिया जाता है। तो इसमें जनरली जो ड्रग चूज किया जाता है उसका नेचर क्या होना चाहिए, लिपिड सॉल्युबल, क्योंकि ये आपके मसल में इंजेक्ट किया जाता है। आईएम इंजेक्शन जो होता है ना, वो मसल में इंजेक्ट किया जाता है। सो मसल में हम कौन सा ड्रग देंगे, जनरली लिपिड सॉल्युबल ड्रग देंगे। ऑयली जितने भी ड्रग होता है वो मसल में दिया जाता है, वेन में नहीं दिया जाता है।
ये बात आपको पता होना चाहिए। दूसरा होता है आपका intravenous route. Okay, intravenous route is a perfect example of a parenteral route. Okay, तो इसमें क्या होता है, इसमें आपका बायो अवेलेबिलिटी हमेशा याद रखो हंड्रेड परसेंट होता है, क्योंकि यहाँ पर टोटली ये बाईपास करेगा, इसका लीवर के साथ कोई भी लेना देना नहीं है, डायरेक्ट सिस्टमिक सर्कुलेशन में जाकर के काम करेगा और रैपिड ऑनसेट ऑफ एक्शन होगा, क्विक रिकवरी होगा। Okay, so intravenous injection generally preferred when the patient is unconscious या फिर एनी मेजर ट्रॉमेटिक, ओके, कोई बहुत ज़्यादा एक्सीडेंट हो गया या कोई मेजर सर्जिकल ऑपरेशन होने के बाद जो क्विक रिकवरी हम चाहते हैं, क्योंकि पेन ज़्यादा होगा ना, तो उस केस में क्या होता है, आपका intravenous route of a drug administration choose किया जाता है और इसके लिए जनरली सुपरफिशियल ब्लड वेसल चुना जाता है। देन एक होता है इंट्रापेरिटोनियल कैविटी। इंट्रापेरिटोनियल कैविटी ये एक क्या होता है, ये एक पेरिटोनियल कैविटी होता है जिसमें क्या होता है, ड्रग को इंजेक्ट किया जाता है, ठीक है। एंड अगर आई एम आई वी का आप अगर एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस अगर लिखोगे तो सीधा लिखोगे कि बाईपास मेटाबॉलिज्म होगा। दूसरी बात, अगर डिसएडवांटेजेस में आप लिखोगे तो I am I V injection को एक क्या होता है, एक तो खुद एडमिनिस्टर नहीं कर सकते हो, लेकिन ओरल डोसेज फॉर्म में अगर मैं देखूंगा ओरल रूट में, तो टैबलेट खाने के लिए आपको किसी प्रकार के नॉलेज की आवश्यकता नहीं है, आपको अगर दिया जाएगा आप खुद टैबलेट खा लोगे, तो ये होगा वहाँ उसका डिसएडवांटेजेस। ले, लेकिन जब हम I am I V injection की बात करेंगे तो यहाँ पर क्या होगा, आपको एक टेक्निकल पर्सन चाहिए जो आपको क्या करेगा, इस टाइप के ड्रग को इंजेक्ट करेगा या एडमिनिस्टर्ड करेगा। ओके, तो इसका डिसएडवांटेजेस में यही लिख सकते हो। दूसरा या ये, ये क्या होता है, आईवी रूट में जो, जो पोटेंट ड्रग जनरली होता है, अगर आपने गलत तरीके से इसको अगर लगाया तो पेशेंट की डेथ होने की संभावना है। तो जितना ये रूट अच्छा है उस हिसाब से ये बुरा भी है। ओके, उस तरह से एक होता है आपका intra articular injection. Okay, intra articular injection क्या होता है, ये जनरली आपके जो बॉडी का जो जॉइंट होता है ना, उस जॉइंट में क्या होता है, intra articular injection दिया जाता है। ओके, एंड इसका भी एडवांटेजेस वही सेम लिख सकते हो, बाईपास मेटाबॉलिज्म होगा एंड उसके लिए एक प्रॉपर टेक्निकल पर्सन चाहिए। दूसरा होता है इंट्रामेडुलरी। इंट्रामेडुलरी कहने का क्या मतलब है? Intramedullary injection are those injection who which those are inject into the bone marrow. So bone marrow में जो इंजेक्शन दिया जाता है वो जनरली क्या कहा जाता है? इंट्रामेडुलरी टाइप ऑफ इंजेक्शन, जो कि अभी के लिए बहुत ही रेयरली ये यूज होता है। ओके, ये जो इंट्रामेडुलरी जो इंजेक्शन होता है ये जनरली क्या होता है? Nowadays rarely used. Okay, then एक होता है intra arterial injection. ये जनरली कहाँ पर दिया जाता है? आर्टेरी में दिया जाता है। ओके, सो ये भी अभी इतना कॉमन प्रैक्टिस में नहीं है। ओके, सो कॉमन प्रैक्टिस में जनरली आपका आईवी है, आईएम है और सबक्यूटेनियस है। ओके, यही सब है। सबलिंगुअल भी है, लेकिन उसके लिए लिपिड सॉल्युबल ड्रग होना चाहिए, only lipid soluble drug are होना चाहिए। तो इंट्रा आर्टेरियल जो route of drug administration होता है तो इसके लिए आर्टेरी को चुना जाता है। आर्टेरी में जो ड्रग इंजेक्ट किया जाता है इसको बोला जाता है intra arterial injection. ये जनरली आपका पेरिफेरल वास्कुलर डिजीज में ये क्या होता है, ये जनरली ये route of drug administration choose किया जाता है। अब ये पेरिफेरल वास्कुलर डिजीज क्या है ये आगे चल करके हम पढ़ेंगे। ओके, सो यहाँ पर दो चीज़ आपको कंफ्यूजन क्रिएट कर सकता है, एक होता है इंट्रा आर्टिकुलर, एक होता है इंट्रा आर्टेरियल। तो हमेशा याद रखो इंट्रा आर्टिकुलर जहाँ पर आएगा तो वो जॉइंट को इंडिकेट करेगा, लेकिन आर्टेरियल जहाँ पर हो जाएगा तो ये आर्टेरी को इंडिकेट करेगा। आर्टिकुलर, कुलर मतलब जॉइंट, आर्टेरियल, आर्टेरियल मतलब आर्टेरी। तो ये दो चीज़ को आपके ब्रेन में कंफ्यूजन क्रिएट कर सकता है, तो इसके लिए ये दो चीज़ पर आपको ध्यान देने की आवश्यकता है। Okay, I hope you understand today's lecture. If any doubt, do let mention in the comment section below. I will see you guys in tomorrow next video. Till then, bye bye, thank you, Jai Hind, Vande Mataram.